यूपी के बाँदा में इन दिनों आधार कार्ड के नाम पर अवैध वसूली की जा रही है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रदेश और केंद्र सरकार ने आधार कार्ड को पूर्ण मान्यता देते हुए सभी को आधार कार्ड बनवाना सुनिश्चित किया गया था, जिसके बाद से देश की जनता में आधार कार्ड बनवाने की होड़ लग गई। पूरे देश में अभी तक लगभग 75% आधार कार्ड बन चुके हैं, लेकिन जिनके आधार कार्ड बनना बाकी रह गए थे तो सरकार के द्वारा बैंकों और डाकघरों में आधार कार्ड सेंटर बनाए गए थे, जिनमें लगातार आधार कार्ड बनाए जा रहे हैं। लेकिन इन आधार कार्ड सेंटरों पर खुलेआम भ्रष्टाचार किया जा रहा है। आधार कार्ड सेंटरों में जनता आधार कार्ड बनवाने के लिए सुबह 4-5 बजे से लाइन लगा लेते हैं और जब सेंटर खोलते हैं तो वहां के कर्मचारियों के द्वारा कुछ लोगों को ही टोकन दिया जाता है, जिसके माध्यम से उनका आधार कार्ड बन पाता है। लेकिन बाँदा जनपद के कुछ आधार कार्ड सेंटरों में धन की उगाही की जा रही है। आधार कार्ड बनवाने के नाम पर सेंटर के कर्मचारियों के द्वारा लोगों से 500 रुपए की राशि मांगी जाती है। वहीं जब मीडिया की टीम के द्वारा आधार कार्ड सेंटरों में जाकर सच का पता लगाने का प्रयास किया गया तो वहां पर आधार कार्ड बनवाने के लिए लगी भीड़ में लोग एक दूसरे से यह चर्चा कर रहे थे कि आधार कार्ड बनवाने में कितना पैसा लिया जा रहा है। तभी लोगों के द्वारा आपस में यह भी बताया गया कि आधार कार्ड सेंटर में तुरंत आधार कार्ड बनवाने के लिए 500 रुपए की धनराशि देनी पड़ रही है। यदि 500 रुपए दे दिए जाते हैं तो आपको आधार कार्ड तुरंत बनकर मिल जाएगा, अन्यथा घंटों लाइन में लगकर आधार कार्ड बनवाने की मशक्कत करनी पड़ती है। देखिए shaurya news india की यह रिपोर्ट।
शिव श्रीवास्तव नाम है मेरा।
बेटा आज काहे के लिए आए हो आज?
सर आधार कार्ड बनवाने है सर, रोज लौट जाते हैं सर, पापा भी आते हैं तो वो भी लौट जाते हैं। बहुत बड़ी बड़ी भीड़ लगी रहती है, एक एक रात के 1-1 बजे तक भीड़ लगी रहती है।
अच्छा, क्या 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 दिक्कत आती है?
वहीं खड़े रहना पड़ता है बार बार, फिर वापस लौट जाते, कहते हैं कि कुछ ही कूपन मिलते हैं, रात में 1 बजे से लाइन लगाना पड़ता है।
आपका आधार कार्ड नहीं बना अभी?
नहीं।
बनवाना कि संशोधन कराना?
सही करवाना है।
क्या गड़बड़ हो गया था?
उसमें वो बर्थ सर्टिफिकेट गलत हो, मतलब वो
नाम चेंज कराना था मतलब?
हाँ।
ठीक। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम ललित है। मैं आधार कार्ड बनवाने आया था अपने भतीजे का, चूँकि उसके स्कॉलरशिप का फॉर्म भरा जाना है और लास्ट डेट नज़दीक है, और आधार कार्ड जो कि शुरू में बने हैं उसमें थोड़ी बहुत गलतियां होती, कहीं डेट ऑफ बर्थ गलत है, कहीं नाम गलत है, कहीं पिताजी के नाम में कोई दिक्कत है, तो ये लगातार रात से लाइन लगानी पड़ती है। रात के 1 बजे से लाइन लगती है और 10-12 ही लोगों का ही बनता है। ये समस्या इतनी विकट हो चुकी है कि बहुत दूर दूर से लोग आ रहे हैं।
और इस समस्या को लेकर डीएम साहब से बराबर ज्ञापन दिया जा रहा है, लेकिन उसमें कुछ समस्या का हल नहीं हो रहा और इससे बच्चों के भविष्य में आर्थिक रूप से और मानसिक रूप से प्रभाव पड़ रहा है।
आप लोग डाकखाने में जाते हैं, हर बैंक में भीड़ लगी रहती है।
ये सभी जहाँ जहाँ आधार कार्ड सेंटर है केवल 15 को ही टोकन दिया जाता है, जिसकी वजह से वो जिनको टोकन मिलता भी है उनका भी नंबर नहीं आता और जिनको नहीं मिलता उनका कभी कभार उनका भी आ जाता है। तो ये समस्या हजारों में है।
कोरोना चल रहा है लेकिन फिर भी लोग जो है भूल जाते हैं।
अब कोरोना को देखते हुए भी लोग क्या करें, आर्थिक रूप से परेशान हैं, मानसिक रूप से भी परेशान हैं, स्कूल कॉलेजों का दबाव चल रहा है, इसकी वजह से लोग और ज़्यादा परेशान।
मतलब बताते हैं पहले प्राइवेट संस्था सही थी।
हाँ, पहले प्राइवेट संस्था सही थी, उनको अथॉरिटी दी गई हुई थी तो जगह जगह वो लोग बना लेते थे तो लोगों को दिक्कत नहीं होती थी। अब जो हटा के बैंकों में कर दिया है तो वो लोग सेलेक्टिव लोगों को लिए बनाते हैं, 10 से 12 लोगों के लिए बनाते हैं, बाकी को वापस कर देते हैं।
ठीक।
Shaurya news India को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट न्यूज अपडेट के लिए।